नमस्कार दोस्तों स्वागत थे आपका हमारी चैनल अचार जागdidर मिस्रा में मिथुन रासी एक अپरेल से लेकर 7 अपरेल 2021 से पाँच बड़ी खुशखबरी मिलेगी जी हाँ दोस्तों दोस्तों नया महीना अपरेल का महीना सुरू होने वाला है और ये अप्रेल का महीना इसके जो पहले साथ दिन होंगे यानि कि जो इसका पहला सब्ता होगा वो मिथुन रासि के लोगों के लिए कैसा रहने वाला है आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इन साथ दिनों के बारे में यानि कि एक अप्रेल से लेकर साथ अप्रे पहले एक चोटा सानिवेदान की चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक शेर अवश्य करें दोस्तों एक अप्रेल से 7 अप्रेल 2021 तक मिधुन रासिफल की बात कर रहे हैं और अगर ग्रहों की स्थिति देखें तो एक अप्रेल का जो दिन है ये गुरू बार का और सब्स्ता की सुर्वात होगी यानि कि कि श्यृत्व क्रषण पक्ष की चतूरति तिथी से और नच शदीन बशाकर रहेगा चंद्रमस्ति इस दिन बर्शिक रातес ब्रश्री कर रहने वाली है चाला कि ब्रश्र stiff राश्यॆ कर धनु रासी और मकार राश्यमें गोचर कर और इस दिन सरवार्द सिध्ध योग यानि सब्ता की सुरुआत सरवार्द सिध्ध योग रहने वाली हम इतनुरास के जातकों के लिए जो कि बेहद अच्छा है और सब्ता की जो सुरुआत होगी बहुत ही सांधार रहने वाली है अच्छी होनी वाली है इसके अलावा एक अ परआठ करेंगे यानिकी गुरू ब्रिहस्पत का भी राशी परिवर्तन होगा पांच अप्रेल को वो भी अपनी नीची राशे से निकल कर कुम राश में गोचर करेंगे यनि कि ये जो इस्तिया रहेंगी काफी ज़्यादा यनि कि बदलाओ की इस्तिया दिख रही है एक तो सरवार्द सिद्ध योग से शुरुआत और फिर दो ग्रहों का राशी परवर्तन तो ये जो सब्तार है का मित्वन राश कियात को बहुत ही अच्छा रहने वाला है और खास कर देखिए राहू और मंगल अंगारक योग भी बना रहे हैं आपके बार में भाव पे के तो ब्रिशिक राश में रहेंगे इस सब्ता तो दोस्तों इन तमाम ग्रहओं की स्थिटियों को देकर इन तमाम ग्रहओं की गोचई दितियों का शठीक बिस लेशन करके अब हम मिथून रास की यत को आपके लिए बताएंगे को केरियर, बिजनेस, व्यापार, कारोबार, जौब, नोकरी, आपका दामपध जीवन, फ्र पहतर अबसर मिलेंगे आपको पांच बड़ी खुसकबरी हमने कहा है तो आपको नौकरी लगने की उमीद बनी वी है नौकरी के लिगर आवियदन करते हैं पहले नहीं लग रही थी तो नौकरी जल्द आपकी लगने वाली है साथी नौकरी से रिलेटर आपको बड़ी खुसकबरी प्राप्त हो शकती है और नौकरी में उच्छिपत की प्राप्ती हो शकती है साथी साथ प्रमोशन की योग बनते न जराएंगे छटे भाव पे चंद्रमा का गोजर करना छटा भाव नौकरी का होता है लेकिन यहां पर अपने सत्रों से थोड़ी से सावधानी जरूर बरतनी होगे किसी प्रकार की कोई लापर वाही ना करें सत्रो हो या आपके कोई मित्र हो मित्रों से भी आप ज़्यादा अपने गुप्त बाते शेयर ना करें हलाकि आपको दोस्तों का सहयोग प्राप्त होगा बिजनेस ब्यापार वे अच्छा खासा मुनाफ़ा प्राप्त होगा क्योंकि सब्तम भाव पे जब गोचर करेंगे चंद्रमा तो साजेदारी में किया गया बिजनेस ब्यापार अच्छा खासा मुनाफ़ा देखने को मिलेगा पार्टनर्शिप का होता है सात्मा भाव तो यहां से आपको अपने जीवन साथी से भी अच्छे सा योग पराप्त होंगे साथ ही बिजनेस ब्यापार के मामले में बहुत ही अच्छी योग बनते नज़राएंगे और दो ग्रहों का रासी परवरतन आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है क्योंकि आपके भाग भाव पे आपके यहां पर यानि की कहा जाए तो भाग भाव पे गुरू का यानि की ब्रिहस्पत का रासी परवरतन होगा भाग भाव पे आगए और पांचमे द्रिष्ट से यहां पर मिथुन रास के लोगों को देखेंगे तीन ग्रहों के साथ यूती बना रहे हैं शूर और सुक्र के साथ तो ये आपके लिए अपसर बहुत अच्छा रहेगा बिजनेर ब्यापार वे अच्छा खासा मनाफ़ा प्राप्त होगा केरियर में बड़ी उपलब्दी हैं शलोगी उच्छा धिकारियों को सपोर्ट लेकिन अश्टम भाव पे जब जाएंगे थोड़ा सापको बाहन से सावधानी ब्रतनी है चोट चपेट न लग जाए दुरगटनाओं से शावधानी ब्रतनी है बिवादों से दूरी बनाए रखना है मिथुन राज की आतको शप्ता में अंत में क्योंकि अश्टम भाव में खुशिया है दापत जीवन में प्रेम है आपश में प्रेम बढ़ रहा है और खूब सारा धेर सारी बाते हो रहे हैं आपश में मीठी मीठी बाते होंगे एक दूसरे से कंदेश कंदे मिला कर चलेंगे जीवन साथी का सपोर्ट आपके लिए बहुत मायनी रखेगा संत संतान की तरफ से खुसकवरी मिल सकती है तो संतान से रिलेटट बड़ी खुसकवरी आपको मिलेगी तो देखे सबसे बड़ी खुसकवरी और पहली जो खुसकवरी है तीसरी बड़ी खुसकबरी मिथुन राजकियात को इस शब्ता में स्टुडेंट के लिए रिजल्ट आने के इंतिजार करें तो बहतर रिजल्ट आ और आपके पक्ष में आता हुआ दिखाए देगा चोथी बड़ी खुसकबरी है कि कोई यानि की डेल फाइनल होनी थी बिजिनेस व्यापार में या रुका हुआ फसा वद्धन रुका था तो वो आपस आपको मिलता हुआ नजराएगा और जो पांच में सबसे बड़ी खुसकबरी यह है कि आपके घर में जो सिंगल जातक हैं जो आविवाहित उनके विवाह के रिष्टेत हो सकते हैं जिसके कारण आपके घर में काफी ज़्यादा खुशियों का बातावरान देखने को मिलेगा काफी ज़्याद उत्साहित नजराएंगे मिथ हुन रास्कियाद को इस शप्ता हमें और घर परिवार का शपोर्ट घर परिवार के साथ कच्वी अच्छी इस्तितियों का निर्मार हो रहा है और मिल जूलकर पीता जी का अशिरवात प्राप्त होगा कोई भी नेड़ा लेंगे तो पीता जीसे सलाह जरूर लें प्रतियों की परिष्छा के त्यारी में जूटे हुए हैं इंटर्वी के त्यारी में तो बहुत अच्छे परिणाम मिलेंगे यहां पर जोग में किसी बड़ी कंपने से आफ़ार आशकते हैं और तमाम स्टाप का सहयोग प्राप्त होगा साथ ही लवलाई बहुत अच्छी रहने वाली है शप्ता तो मिथुन रास क्यात को एक अप्रेल से लेकर साथ अप्रेल तक का जो इस्तितिती रहेगी लवलाई कि अप्रेल में थोड़ा बाहन से सावधानी बरतनी है विवादों से दूरी बनाए रखना कि शाथ बीवाद ना करें मिथुन रास क्यात को वैसे तो देखा जा तो काफी अच्छा है आपका घर परिबार सेहत में सांदार यानि वैसे तो देखे ठीकी रहेगा लेकिन 6-7 के दिन आपके सेहत थोड़ी सी नर्मी देखने को मिल सकती वाकी दिन यानि की काफी अच्छे रह गए कर परिल से लेकर 5 अपरिल तक का और यहां पर देखे कोई भी साज़ेदारी में बिजनेश ब्यापार करते हैं तो मिथुन रास क्यात को नेरा सही लेंगे तो मुनाफ खरीते ने जड़ाएंगे नए बिजनेश ब्यापार की प्लानिंग कर सकते हैं और उसे जमीनी धरातर पर उताने के कोशिश करेंगे हलाकि आप जो निर्दन लेंगे वो शही शावीत होगा लेकिन सोच समझ कर ले और एक्सपर्ट से सलाह ले मिथुन रास क्यात हो तो आपके लिए सब्सक्राइब करें उसे शेयर करें जैशन